आप देख सकते हो जैसे मैंने ऑयल को किसमें डाल दिया, वाटर में डाल दिया, तो उन्होंने क्या बना दी, दो अलग अलग लेयर्स बना दी। मतलब वो एक दूसरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते, एक दूसरे से बिल्कुल भी प्यार नहीं करते, क्योंकि जो ऑयल है वो मेरा नॉन पोलर होता है और जो मेरा वाटर है वो पोलर होता है। तो वैसे ही जब हमारे कपड़े में कोई ऑयल का दाग लग जाता है, ठीक है, अगर हम उसको वाटर में डालते हैं, वाटर से वॉश करते हैं, तो उसको नहीं निकाल पाता, क्योंकि वाटर is आपका पोलर और ऑयल is आपका नॉन पोलर। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, soap और detergent ऐड करते हैं। वो क्या होते हैं, soap और detergent आपके हाई फैटी एसिड्स के सॉल्ट होते हैं। उनमें क्या होते हैं, आपके दो तरह के ग्रुप लगे होते हैं, एक पोलर और एक नॉन पोलर। तो जब हम soap और detergent को ऐड करेंगे तो जो नॉन पोलर वाला पार्ट है वो उस ऑयल के चारों तरफ इकट्ठा हो जाएगा और जो आपका पोलर ग्रुप है वो क्या हो जाएगा, आपका पानी में रहेगा। तो उसकी वजह से क्या होगा, जब हम क्या करेंगे, उस कपड़े को रब करेंगे, उस detergent की वजह से क्या हो जाएगा, जो आपका ऑयल वाला पार्ट है वो क्या हो जाएगा, वाटर में सॉल्यूबल हो जाएगा। तो जब वाटर में सॉल्यूबल हो जाएगा तो वाटर के साथ वो निकल जाएगा।